नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari Job Sangam यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट के बाद में बनाया जा रहा है, क्योंकि काफ़ी लोगों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि यूपी बोर्ड 2022 की परीक्षा कब होगी, या फिर आप कह सकते हैं कि 2022 में कक्षा दसवीं और बारहवीं की जो परीक्षाएं होनी हैं वो अब कब से शुरू होंगी या फिर कब से होंगे। साथ ही इस वीडियो को देखने के बाद में आपको पता चल जाएगा कि आपके जो छमाही के एग्जाम हैं वो कब से होंगे, आपके प्री बोर्ड के एग्जाम कब से होंगे, साथ ही आपकी जो प्रैक्टिकल की परीक्षाएं हैं वो कब से शुरू होंगे। तो इन सभी डेटों के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। अगर आप यूपी बोर्ड के छात्र हैं, चाहे आप कक्षा अभी नौवीं में पढ़ रहे हैं या फिर दसवीं में हैं या फिर ग्यारहवीं में हैं या फिर बारहवीं में हैं, तो आपको ये वीडियो लास्ट तक देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है चीज़ें बताई गई हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली यूपी बोर्ड से जुड़ी हर एक खबर आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो आप स्क्रीन पे पीडीएफ देख रहे हैं, ये वर्ष 2021 और 22 का एकेडमिक कैलेंडर है, जो कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज की यानी कि upmsp की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया गया है, जिसमें कि आपकी सारी डेटों के बारे में बताया गया है कि आपके छमाही के एग्जाम कब होंगे, प्रैक्टिकल के एग्जाम कब होंगे, प्री बोर्ड के एग्जाम कब होंगे, साथ ही आपकी बोर्ड की जो है परीक्षाएं वो कब से शुरू होंगे। तो अभी मैं आपको इसे डाउनलोड करने का भी तरीका बता दूंगा। पहले मैं आपको जो इंपॉर्टेंट डेट है उसको मैं आपको दिखा देता हूँ। जब आप इसे डाउनलोड करिएगा तो काफ़ी जो है कई पेज में है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पे देख सकते हैं ये हैं, ये आपके महत्वपूर्ण ये तिथियां हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें अर्धवार्षिक परीक्षा की प्रयोगात्मक परीक्षा, यानी कि जो छमाही की प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं वो नवंबर के द्वितीय सप्ताह में, नवंबर के दूसरे सप्ताह से जो है शुरू होना है। उसके बाद में फिर नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है अर्धवार्षिक परीक्षा की लिखित परीक्षा, यानी कि जो छमाही परीक्षा होती है, जो लिखने वाली परीक्षा जो छमाही की होती है वो नवंबर के तृतीय सप्ताह में, द्वितीय सप्ताह में आपका प्रैक्टिकल की परीक्षा होगा और तृतीय सप्ताह में आपका जो है लिखित परीक्षा होगा। उसके बाद अब हम नीचे आते हैं, नीचे आएंगे, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं केवल आपको उसी को बता रहा हूँ, बाकी आप लोग इसे डाउनलोड करके खुद से पढ़ लीजिएगा। अगर कहीं पर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है प्री बोर्ड की प्रयोगात्मक परीक्षा, यानी कि प्री बोर्ड का जो प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा 24 से 31 जनवरी 2022 में होगा, 24 से 31 जनवरी 2022 में होगा। उसके बाद में प्री बोर्ड का जो लिखित परीक्षा होगा वो जो है फरवरी 2022 के प्रथम सप्ताह में होगा। साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की जो वार्षिक गृह परीक्षा होती है वो भी जो है फरवरी माह में होगी, फरवरी के प्रथम सप्ताह में। यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है, आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा। उसके बाद में नीचे आएंगे तो ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, बोर्ड की प्रयोगात्मक परीक्षाओं का आयोजन, यानी कि जो बोर्ड की तरफ से प्रयोगात्मक परीक्षाएं होंगी वो जो है फरवरी के चतुर्थ सप्ताह में, या फिर आप बोल सकते हैं लास्ट फरवरी में जाके आपके प्रैक्टिकल के एग्जाम होंगे, कक्षा 10वीं और 12वीं के प्रैक्टिकल के एग्जाम फरवरी लास्ट में। उसके बाद में बोर्ड परीक्षा का आयोजन, यानी कि जो आपकी बोर्ड परीक्षाएं होंगी कक्षा 10वीं और 12वीं के मार्च 2022 के चतुर्थ सप्ताह में, या फिर आप बोल सकते हैं लास्ट मार्च से आपके जो है बोर्ड के एग्जाम होंगे। ये जो है मैं अपने तरफ से कुछ भी जानकारी नहीं दे रहा हूं, ये जानकारी उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी कि upmsp की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही ये जो है नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि उपरोक्त तिथियां भारत सरकार तथा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी के संबंध में जारी किए जाने वाले निर्देशों के अधीन है। तो इन केस अगर जो है कोविड नाइन्टीन का अगर कोई भी समस्या आता है तो इन तिथियों में बदलाव भी किया जा सकता है, इस, इनके कहने का मतलब यही है। लेकिन अगर सही तरीके से सब कुछ रहता है तो इन्हीं तिथियों पर जो है सारी चीज़ें संपन्न कराई जाएंगी। तो जो है आप लोगों का पता चल गया होगा कि आपके बोर्ड के एग्जाम कब होंगे। तो जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बोर्ड के एग्जाम को लेकर है। तो जो बोर्ड का परीक्षा होगा वो मार्च के लास्ट से स्टार्ट होगा, या फिर आप बोल सकते हैं लास्ट मार्च जो है यूपी बोर्ड कक्षा 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं, अ, आयोजित की जाएंगी। अब हम आप लोगों को बता देते हैं कि ये नोटिस आपको कहाँ से, यानी कि ये एकेडमिक कैलेंडर आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। दोस्तों यूपी बोर्ड 2021-22 का एकेडमिक कैलेंडर डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोलना है। उसके बाद में आपको सर्च बार में टाइप करना होगा सरकारी संगम। इस प्रकार से आपको टाइप कर देना है सरकारी संगम, यहाँ पे आप देख लीजिए। उसके बाद में आपको सर्च करा देना है। जैसे आप सर्च कराएंगे आपके सामने सबसे ऊपर ही वेबसाइट का लिंक मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है Sarkari sangam डॉट कॉम, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे W W dot Sarkari Sangam dot com की जो वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल के आ जाएगी। अब यहाँ पे आने के बाद में आपको स्क्रॉल करना है और नीचे जाना है। जब आप नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक मिल जाएगा इंपॉर्टेंट का सेक्शन, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है इंपॉर्टेंट। तो आपको इंपॉर्टेंट के नीचे यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है UP board academic calendar session 2021-22। तो आपको डाउनलोड करने के लिए सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब आपको इसे स्क्रॉल करना है और नीचे जाना है। जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा ऑप्शन डाउनलोड एकेडमिक कैलेंडर। आपको सिंपल सा क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में ये पीडीएफ जो है इस प्रकार से जो है डाउनलोड होने के लिए आएगा। तो आप इसे जो है डाउनलोड कर लीजिएगा या फिर डायरेक्ट भी डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद में मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं, पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है और डाउनलोड होने के बाद में आपके सामने पीडीएफ कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा, जो कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद, अ, प्रयागराज द्वारा जारी किया गया है। और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे आपके जो एग्जाम डेट वगैरह है यहाँ पे आप इसे देख लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।